पश्चिम मंगाल बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दिलीब घोश ने दावा किया है कि मुर्शिदाबाद से गुजरते इस काफिले का कुछ लोगों ने घेराव किया पहले तो लोगों ने दिलीब घोश को काले जंडे दिखाये और गो बैक के नारे लगाये लेकिन उसके बाद हंगामा कर रहे लोगों ने काफिले पर पत्राव तक कर दिया पत्राव में कई गाड़ियों को नुक्सान पहुँचा है दिलीब घोश ने इस हमले का आरोब टीमसी कारेकर ताव प लगाया उन्होंने ट्वीट किया कॉंग्रिस के दिगज नेता रहे अहमेद पटेल के देहान के बाद उनका पार्थिव शरीर आज उनके पैत्रिक गाउं ले जाये जाएगा मौत से पहले अहमेद पटेल की आखरी च्छा क्या थी वो आपको बताएगा कॉंग्रिस की चानक की कहे जाने वाले अहमेद पटेल का अंतिम जन्सकार आज उनके गाउं में किया जाएगा आज एहमेद पटेल के पार्थिव शरीर को उनकी जन्म भूमी गुजरात के भरूच के पिरमल गाउं लाये जाएगा एहमद पटेल की आखरी एक्षा थी कि उनकी कब्र उनके गाउं में उस जगह पर बने जहां उनकी अम्मी हवा बेन पटेल और अब्बू मुहमद इशाक जी पटेल की कब्र है परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे टीवी नाइन भारत वर्श पर